हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग assam police si के लिए Indian PolityComplete लेक्चर को डिस्कस करेंगे और इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट इंडियन पॉलिटी एक ही वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, इसीलिए आपको धैर्य के साथ देखना होगा। देख सकते हैं ये जो आपको थंबनेल पे टॉपिक दिखाई पड़ रहा है, ये सब टॉपिक इस वीडियो में कवर होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। सबसे पहला पार्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल 1773 से लेकर 1857 तक। दूसरा जो पार्ट है ब्रिटिश क्राउन का जो रूल है 1857 से लेकर 1947 तक। तो हम लोग दोनों के बारे में ही जानेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 के बारे में। इसमें क्या हुआ था आइए जानते हैं। First to create the post of governor general in India. इसमें सबसे पहले गवर्नर जनरल का जो पोस्ट था उसको क्रिएट किया गया था, ठीक है। Change governor of Bengal into governor general of Bengal. इसमें गवर्नर ऑफ बंगाल का जो पोस्ट था उसको चेंज करके क्या बनाया गया, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। दोनों में अंतर है, देख सकते हैं, ठीक है। Made first governor general of Bengal to Warren Hasting. और इसमें सबसे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल किसको बनाया गया, वॉरेन हेस्टिंग को, ठीक है। During this Supreme Court was establish in Calcutta. इस एक्ट के माध्यम से ही सुप्रीम कोर्ट का स्थापना कहाँ पे हुआ था, कलकत्ता में, ठीक है। आगे नेक्स्ट हम लोग जानेंगे पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 के बारे में। इसमें उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको एक्ट का नाम याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे चार्टर एक्ट ऑफ 1833। इसमें क्या हुआ था आइए जानते हैं। Change governor general of Bengal into governor general of India. इसमें गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का जो पोस्ट था उसको चेंज करके क्या बनाया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या हुआ था, first governor general of India Lord William Bentinck को बनाया गया, ठीक है। इस एक्ट के अंदर first governor general of India किसको बनाया गया, लॉर्ड विलियम बेंटिक। नेक्स्ट आपको याद रखना है, this act made attempt to introduce a system of open competition for selection of civil servant. और यही एक्ट था जिसके हिसाब से सबसे पहले क्या किया गया था, एक अटेम्प्ट लिया गया था ओपन कंपटीशन इंट्रोड्यूस करने का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इसमें क्या हुआ था, end of companies monopoly in tea and trade with China. जो मोनोपोली था कंपनी का उसको एंड किया गया था, यानी खत्म किया गया था इस एक्ट के माध्यम से ही, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट एक्ट है चार्टर एक्ट ऑफ 1853। इसमें क्या हुआ था आइए जानते हैं। Introduction of open competition system. इसमें जो है ओपन कंपटीशन सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया है, किसके लिए, selection and recruitment of civil servant, ठीक है। सिविल सर्विस जो परीक्षा था उसके लिए ओपन कंपटीशन किया गया है इस एक्ट के माध्यम से ही। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग जानेंगे ब्रिटिश क्राउन का रूल। इसमें सबसे पहले जो एक्ट आएगा उसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858। इसमें क्या हुआ था आइए जानते हैं। Company rule was replace by British crown rule. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है, कंपनी रूल को रिप्लेस किया गया ब्रिटिश क्राउन का रूल से कौन सा एक्ट में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। This act enacted in the wake of revolt of 1857, also known as first war of independence और सिपोई म्यूटिनी। तो इसका नाम पहला वार ऑफ इंडिपेंडेंस भी कहा जाता है इस एक्ट का नाम। इसमें क्या किया गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया का जो पोस्ट था उसको चेंज किया गया, उसको क्या बनाया गया, वाइस रॉय ऑफ इंडिया। तो ये भी आपको याद रखना है। लॉर्ड कैनिंग को सबसे पहले बनाया गया वाइस रॉय ऑफ इंडिया, तो कभी भी एग्जाम में पूछ सकते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट जो एक्ट है उसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909। इसका दूस-, दूसरा नाम भी, अ, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ लेता है एग्जाम में, उसको हम लोग बोलते हैं मोर्ले मिंटो रिफॉर्म, ठीक है। Morley was secretary of state, Morley जो थे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, while Minto was Indian viceroy, ठीक है, इसलिए इसका नाम पड़ा है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे, नेक्स्ट जो एक्ट है उसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। इसमें 1919 में क्या हुआ था आइए देखते हैं। सबसे पहले इसका दूसरा नाम है मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। इसमें dyarchy was introduce in the provinces. इसमें क्या किया गया, डायरकी को इंट्रोड्यूस किया गया कहाँ पे, प्रोविंसेस में। It introduce for the first time bicameralism and direct election in country, तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट, अ, जो एक्ट है उसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है। इसमें क्या हुआ था, तीन लिस्ट को इंट्रोड्यूस किया गया। क्या क्या list, federal list, provincial list और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। एट प्रेजेंट में कॉन्करेंट लिस्ट चलता है, ठीक है, ये भी है, तीनों लिस्ट अभी चलता है इंडिया में। उसका नेक्स्ट क्या हुआ था, आरबीआई को एस्टेब्लिश किया गया था, आप सभी को पता है 1 अप्रैल को, 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का स्थापना हुआ था, ठीक है, तो इसी समय हुआ था। Dyarchy was introduce at the centre, और सेंटर में डायरकी कब इंट्रोड्यूस किया गया था, इस एक्ट के माध्यम से, और यहाँ पे प्रोविंसेस में किया गया था, तो कभी भी एग्जाम में पूछ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपको समरी यहाँ पे याद रखना है, ये बहुत कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है और हम लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं आंसर करते समय। तो सबसे पहले याद रखना है फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन थे, लॉर्ड क्लाइव, ठीक है, first governor of Bengal. Last governor of Bengal कौन थे, वॉरेन हेस्टिंग, ठीक है, 2 नंबर पॉइंट। उसके बाद first governor general of Bengal कौन थे, first governor general of Bengal, यहाँ पे जनरल है, कौन थे, वॉरेन हेस्टिंग। उसके बाद दोनों व्यक्ति, व्यक्ति जो है सेम है। उसके बाद नेक्स्ट जो है first governor, first governor general of India, India का पहला गवर्नर जनरल का नाम क्या है, लॉर्ड विलियम बेंटिक, तो ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Last governor general and first viceroy of India, उनका नाम क्या है, लॉर्ड कैनिंग। उसी प्रकार last viceroy of India and first governor general of free India, उनका नाम क्या है, लॉर्ड माउंटबेटन। उसके बाद last governor general of independent India, उनका नाम क्या है, सी राजगोपालचारी। तो कभी भी एग्जाम में पूछ सकता है कोई भी क्वेश्चन, यहाँ से 100% क्वेश्चन आता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग टॉपिक आज का इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन जो है कि कैसे बना उसके बारे में जानेंगे। लेकिन इस टॉपिक से एमसीक्यू को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, तो टोटल 8 एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, who was the first governor general of Bengal. तो first governor general of Bengal कौन थे, यहाँ से देख, यहाँ से रिवीजन करके बता सकते हैं। First governor general of Bengal कौन थे, उनका नाम था वॉरेन हेस्टिंग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको बताना है who was first governor of Bengal. यहाँ पे क्या पूछा है, फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल। तो स्लाइड देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो कौन थे, उनका नाम था लॉर्ड क्लाइव, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है who was the last governor general of independent India. Last governor general बताना है, वो भी इंडिपेंडेंट इंडिया का, उनका नाम क्या था, सी राजगोपालचारी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस प्रकार का क्वेश्चन पूछता है, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following act formally introduce the principle of election for the first time. तो कौन सा एक्ट के मा-, एक्ट के माध्यम से हुआ था, सबसे पहले इलेक्शन का प्रिंसिपल इंट्रोड्यूस किया गया था, उसको हम लोग बोलते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following act give representation to Indian for the first time in the legislature, उस कौन सा एक्ट के माध्यम से हुआ था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है the crown took the crown took the government of India into its own hands by, तो कब एक कौन सा एक्ट के हिसाब से क्राउन का रूल हुआ था? तो उस एक्ट को हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, इसके बारे में हम लोग डिस्कस किए थे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the office of governor general of India was created by, तो जो गवर्नर जनरल का जो ऑफिस था कब क्रिएट किया गया था? तो ये आप सभी को पता ही होगा, डिस्कस किए थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question है which of the following was not, not one of the features of government of India act, कौन सा फीचर्स नहीं है? तो सभी फीचर्स है सिवाय एक का, वो, उस, वो कौन है? बाइकैमरलिज्म जो है, बाइकैमरल लेजिस्लेचर जो है फीचर्स नहीं था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहाँ पे नहीं बताना था, ठीक है। सबसे पहले जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है by which a state govern. एक कॉन्स्टिट्यूशन एक सेट ऑफ रूल है that guide how a country, state और अदर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन वर्क। कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक रूल का जैसा काम करता है और गाइड भी करता है कंट्री को, स्टेट को और कोई भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को कैसे वर्क करना है उसको, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट्स है, ऑर्गेनिक इसका जो नेचर है, इसका नेचर क्या है? ऑर्गेनिक है। इसको कहा जाता है highest law of the land, यानी किसी कंट्री के लिए सबसे highest law of the land है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है in 1934 first time idea of constituent assembly for India was put forward by M N Roy. इसका आइडिया कौन दिए थे? एम एन रॉय दिए थे 1934 में। तो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है इन 1935, 1935 में इस डिमांड को यानी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का डिमांड को सबसे पहले रेज किया था कौन? इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। उसके बाद 1940 में 5 साल के बाद ब्रिटिश सरकार इसको फाइनली एक्सेप्ट किया अगस्त ऑफर के दौरान। उसके बाद 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान जो है इंडिया में आया। आगे चलेंगे, नेक्स्ट हम लोग जानते हैं नेचर, ये जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बना था इसका नेचर क्या था। सबसे पहले यहाँ पे इसका पहला नेचर है यूनिकैमरल, यानी सिंगल हाउस सिस्टम, ये आज भी चलता है, ठीक है। यहाँ पे पार्शली इलेक्टेड और पार्शली नॉमिनेटेड का भी यहाँ पे नेचर था इसका। Partially indirectly elected and partially nominated, ये भी इसका नेचर है। Mahatma Gandhi, Mohammad Ali Jinnah, Jayaprakash Narayan were not its member, ये आपको याद रखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर हुआ करते थे, लेकिन इसका मेंबर नहीं थे। इसमें टोटल मेंबर कितना थे? 389, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा है। इसमें इलेक्टेड कितना थे? 296 और नॉमिनेटेड कितना थे? 93, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट पॉइंट और डिस्कस करते हैं। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का सबसे पहला मीटिंग कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 में। ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। और इसका टेम्प्रोरी प्रेसिडेंट कौन थे? उनका नाम है सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। 2 दिन के लिए प्रेसिडेंट बने थे।
सेकेंड मीटिंग कब हुआ था? 11 दिसंबर 1946 में। इसका प्रेसिडेंट जो परमानेंट प्रेसिडेंट बने उनका नाम क्या है? राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। इसका एडवाइजर कौन थे? बी एन राव, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कब आया था? 13 दिसंबर 1946 में। इसको लाए कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये क्या है? एक मॉडिफाइड वर्जन है प्रेम्बल का। इसको एडॉप्ट कब किया गया था? 22 जनवरी 1947 में। तो दोनों आपको ईयर याद रखना है। आगे चलें, नेक्स्ट हम लोग जानते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में। तो ड्राफ्टिंग कमेटी सेटअप कब हुआ था? 29 अगस्त 1947 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार करना। इसमें जो है सेवन मेंबर का कमेटी था, जिसका चेयरमैन कौन थे? बी बी आर अंबेडकर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ सातों मेंबर का नाम है, यहाँ से भी एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट फाइनल ड्राफ्ट जो है एडॉप्ट कब किया गया था? 26 नवंबर 1949 में। उसके बाद इसको फाइनली जो है लागू कब किया गया था? 26 जनवरी 1950 में। लेकिन कुछ रूल जो है इससे पहले भी लागू हो गया था, जैसे कि यहाँ पे दिया है सिटीजनशिप, इलेक्शन, प्रोविजनल पार्लियामेंट, ये सब वो पहले ही लागू हो गया था, यानी 26 नवंबर 1949 के बाद ही लागू हो गया था। इतना लेट क्यों हुआ था लागू होने में? इतना लेट इसलिए हुआ था क्योंकि 26 जनवरी 1930 में सबसे पहले पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस का डिमांड को रेज किया गया था। इसको याद करते हुए 26 नवंबर को नहीं 26 जनवरी को यहाँ पे इंतजार किया गया इसको लागू करने के लिए, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट ध्यान रखना है। यानी 26 नवंबर 1949 में कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट किया गया था। उस समय कॉन्स्टिट्यूशन के पास जो है टोटल पार्ट कितना था? 22। एट प्रेजेंट में पार्ट कितना हो चुका है? 25 हो चुका है। आर्टिकल कितना था? 395। एट प्रेजेंट में आर्टिकल कितना है? 448, ठीक है। और शेड्यूल कितना है? 8 था उस समय, लेकिन अब कितना है? अब हो चुका है 12। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यानी यहाँ पे देख सकते हैं पार्ट कितना है, यहाँ पे जो पार्ट था 22 यहाँ पे दिया है, आर्टिकल यहाँ पे दिया है, आर्टिकल कौन सा आर्टिकल में क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उसके बाद जो शेड्यूल था 12 यहाँ पे दिया है, ठीक है। आगे और चलेंगे तो इसके बारे में और भी देख लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनने में टोटल सेशन की कितना हुआ था। टोटल सेशन हुआ था 11। टाइम कितना लगा था असेंबली को तैयार करने में? 2 इयर्स 11 मंथ 18 डेज लगा था। तो ये भी one of the important question है। लास्ट मीटिंग कब हुआ था असेंबली का? 24 जनवरी 1950 में लास्ट मीटिंग हुआ था। इस समय, इसी समय ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सबसे पहला प्रेसिडेंट भारत का बनाया गया था और इसी मीटिंग में नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथेम को एडॉप्ट किया गया था। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है, ठीक है। और आगे चलेंगे तो जो वन लीनियर इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं यहाँ पे आपके लिए लाया हूँ, इसको आपको बस याद रखना है। यानी कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट कब किया गया था? 26 नवंबर 1949 में। इसको लागू कब किया गया था, यानी इफेक्ट कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 में। उसके बाद नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथेम जो है एडॉप्ट कब किया गया था? 24 जनवरी 1950 में। एड-, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल फ्लैग जो है एडॉप्ट कब किया गया था? 22 जुलाई 1947 में। इसका मेजरमेंट होता है थ्री टू टू। ये जो है खादी कॉटन मटेरियल से बना होता है नेशनल फ्लैग। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है अशोक चक्र फ्लैग का मिडिल में होता है। इसके अंदर 24 स्पोक्स होता है। इसका कलर होता है नेवी ब्लू, ठीक है, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा है। अशोक चक्र सिंबलाइज करता है धर्म। नेशनल फ्लैग के अंदर टॉप में होता है डीप सेफ्रॉन, ये सेक्रीफाइस यहाँ पे शो करता है। मिडिल में होता है व्हाइट, पीस और ट्रूथ यहाँ पे शो करता है। बॉटम में होता है डार्क ग्रीन, ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी यहाँ पे शो करता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल फ्लैग को डिजाइन किया था Pingali Venkayya. Elephant was adopted as symbol of constituent assembly. Constituent assembly का सिंबल क्या था? एलिफेंट, जिसको एडॉप्ट किया गया था, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट हम लोग इसके ऊपर 10 प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है the constitution of India was adopted by, तो इसको एडॉप्ट कौन किया था? इसको एडॉप्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the constitution assembly for undivided India first meet on, तो इसका सबसे पहला मीटिंग कब हुआ था? इसका मीटिंग हुआ था 9 दिसंबर 1946 में, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the constitutional adviser to the constitution assembly of India, इसके बारे में मैं बता चुका हूं, तो कौन थे? उनका नाम है डॉक्टर बी एन राव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the chairman of the drafting committee of the Indian constitution, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है B R Ambedkar, option number D यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है design of national flag was adopted by the constitution assembly. Assembly जो है नेशनल फ्लैग का डिजाइन कब एडॉप्ट किया था? तो कब किया था? एक किया था जुलाई 22 जुलाई 1947 में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not correct about objective resolution. आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में बताना है, कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, सही नहीं, आपको गलत बताना है। It was move by Jawaharlal Nehru, ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही है तो ये नहीं होगा। It is call for just right for minority, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, तो 1 और 2 नहीं होगा। It is form the basis for chapter on fundamental right, ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। It is call for establishment of socialist and secular polity, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is wrongly match. यहाँ पे जो है आपको गलत मैच करना है, तो आप सभी स्टेटमेंट देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है ऑप्शन ए में जो है दिसंबर 9 1947 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का सबसे पहला मीटिंग हुआ था, ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। ये कब हुआ था? 1946 में, इसीलिए यहाँ पे गलत सिर्फ ऑप्शन नंबर ए है, बाकी देख सकते हैं सही है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was a member of drafting committee. यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, आपको बताना है ड्राफ्टिंग कमेटी का मेंबर कौन थे। के एम मुंशी जो है इसका मेंबर थे, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे देख सकते हैं जो मेंबर थे यहाँ पे नाम है, ठीक है।
आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the idea of constitution assembly of India was first of all given by. तो सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का आइडिया कौन दिए थे? उनका नाम है एम एन रॉय। इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है in the national flag of India the colour of Ashoka Chakra. तो अशोक चक्र का जो कलर होता है कैसा होता है? नेवी ब्लू होता है, हम लोग डिस्कस कर चुके थे, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 24 स्पोक्स होता है होता है और उसका कलर क्या होता है? नेवी ब्लू होता है। तो यहाँ पे सिर्फ ब्लू दिया है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के बारे में। आपको यूनियन एंड इट्स टेरिटरी जो है आर्टिकल नंबर वन से फोर में देखने के लिए मिलेगा, पार्ट नंबर वन में मिलेगा। संविधान में टोटल आर्टिकल जब संविधान लिखा गया था तब कितना था? तब था 395, अब कितना है 448, और पार्ट कितना था 22, अब कितना है 25। इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पिछला वीडियो में। और शेड्यूल कितना था 8, अब कितना है 12 है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के बारे में। यूनियन एंड इट्स टेरिटरी जो है पार्ट नंबर वन में आपको आर्टिकल नंबर वन से फोर में देखने के लिए मिलेगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं आर्टिकल नंबर वन में क्या दिया है। आर्टिकल नंबर वन में क्या लिखा है? The constitution say India that is Bharat shall be union of state. Article number two में क्या लिखा है? एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट। इसके तहत जो है नया स्टेट का एस्टेब्लिशमेंट होता है। आर्टिकल नंबर थ्री में क्या दिया है? The constitution empowers the parliament to form new state, to alter the area boundary और नेम्स ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट। तो कोई भी स्टेट का बाउंड्री या फिर उसका नाम, ये सब चेंज पार्लियामेंट जो है कर सकता है। आर्टिकल नंबर थ्री में देखने के लिए मिलेगा, यानी इसमें दिया हुआ है, ठीक है। और आगे चलेंगे तो हम लोग डिस्कस करेंगे इसके बाद जो है 29 स्टेट इंडिया का जो बना था 2019 से पहले, उसका नाम था तेलंगाना। इसका कैपिटल था हैदराबाद, ठीक है। इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? तेलंगाना स्टेट का 2 जून 2014 में फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे Jammu and Kashmir reorganisation bill के बारे में, जो कि 2019 में इसको लाया गया है। ये बिल पास हुआ था 5 अगस्त 2019 में। इसके तहत रेजुलेशन लिया गया आर्टिकल नंबर 370 और आर्टिकल 35 पे, जो कि स्पेशल स्टेटस दे रहा था जम्मू एंड कश्मीर को, इसको स्क्रैप किया गया और इसके साथ साथ जम्मू एंड कश्मीर को यहाँ पे यूटी में कन्वर्ट किया गया और उसके साथ ही इंडिया में स्टेट बन गया 28 और यूटी बन गया 9, ठीक है। जम्मू एंड कश्मीर को जब तोड़ा गया, इसको इसको दो यूटी बनाया गया। सबसे पहले बना जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। इसका कैपिटल बना दो, एक बना जम्मू और दूसरा बना श्रीनगर, ठीक है। जम्मू जो है इसका विंटर कैपिटल बना और श्रीनगर जो है इसका समर कैपिटल बना। उसके बाद नेक्स्ट यूटी बना लद्दाख, इसका कैपिटल बना लेह कारगिल, ठीक है। उसके बारे में हम लोग इसके बारे में और भी देख लेते हैं कि जम्मू एंड कश्मीर जब यूटी बना तो सबसे पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर किसको बनाया गया है? उनका नाम है जीसी मुर्मू, लेकिन ये यहाँ पे रिजाइन दे चुके हैं। एट प्रेजेंट में जम्मू एंड कश्मीर का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? उनका नाम है मनोज सिन्हा, ठीक है।
उसके बाद लद्दाख का सबसे पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने? आर के माथुर। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख यूटी कब बना? ये जो है यूटी बना थर्टी वन अक्टूबर 2019 में, ठीक है। लेकिन एट प्रेजेंट में इंडिया में जो है यूटी कितना है? एट है और स्टेट कितना है? ट्वेंटी एट है। ऐसा कैसे हो गया? ऐसा ऐसे हुआ कि 26 जनवरी 2020 में दादरा एंड नागर हवेली और दामन एंड दीव को मार्च करके एक बनाया गया। तो एट प्रेजेंट में दादरा एंड नागर हवेली एंड दामन एंड दीव एक ही यूटी है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है इंडिया में यूटी बन चुका है एट और स्टेट बन चुका है ट्वेंटी एट। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे इसके बाद सिटीजनशिप के बारे में। पार्ट नंबर थ्री में, सॉरी पार्ट नंबर टू में आपको सिटीजनशिप मिलेगा। आर्टिकल नंबर फाइव से लेके इलेवन तक आपको क्या मिलेगा? सिटीजनशिप मिलेगा। तो आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले ये तो बेसिक आपको याद रखना ही होगा कि पार्ट नंबर आपको टू में मिलेगा, आर्टिकल नंबर फाइव से लेके इलेवन में आपको सिटीजनशिप मिलेगा। ये आपको हंड्रेड परसेंट याद रखना है, कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन इस टाइप में पूछ सकता है। तो नेक्स्ट जानते हैं हम लोग फाइव तरीका से यानी पांच तरीके से सिटीजनशिप हम लोग एक्वायर कर सकते हैं। सबसे पहला तरीका जो कि बेसिक है बाय बर्थ, नेक्स्ट है बाय डिसेंडेंट, नेक्स्ट है बाय रजिस्ट्रेशन, नेक्स्ट है बाय नेचुरलाइजेशन, उसके बाद नेक्स्ट है बाय इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेरिटरीज, ठीक है। तो पांच तरीके से हम लोग सिटीजनशिप एक्वायर कर सकते हैं, ठीक है। और तीन तरीके से हम लोग सिटीजनशिप को गंवा सकते हैं। सबसे पहला है रिनाउंसिएशन, नेक्स्ट है टर्मिनेशन, नेक्स्ट है डिप्रिवेशन, ठीक है। तो तीन तरीके से हम लोग सिटीजनशिप को गंवा सकते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, एनआरसी का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका फुल फॉर्म होता है the national register of citizens, इसका फुल फॉर्म होता है। इसका डेडलाइन भी याद रखना है, मिडनाइट ऑफ 24 मार्च 1971। ये जो प्रोसेस है 2013 में स्टार्ट हुआ था, लेकिन अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। असम एकॉर्ड कब साइन हुआ था? 15 अगस्त 1985 में। उस समय भारत का प्राइम मिनिस्टर कौन थे? राजीव गांधी। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे कैब के बारे में, जो कि 2019 में बहुत न्यूज़ में था। इसका फुल फॉर्म होता है सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, जो कि 2019 में इसको लाया गया था। सबसे पहली बार अमेंडमेंट कब किया गया था सिटीजनशिप में? 1955 ईयर में किया गया था, और जो लेटेस्ट किया गया था 2019 में, ठीक है। इसके अंदर एक डेडलाइन रखा गया था 31 दिसंबर 2014। इसके अंदर यदि छः कम्युनिटी हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन, पारसी, क्रिश्चियंस यदि तीन कंट्री से पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से यदि आए हुए हैं, उनको जो है ट्रीट किया जाएगा इंडियन सिटीजन यानी भारतीय नागरिक, उनको ट्रीट किया जाएगा। ये जो है डेडलाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में श्योर श्योर पूछेगा ही पूछेगा। इसको इंट्रोड्यूस कौन किए थे? अमित शाह, जो कि होम मिनिस्टर, होम मिनिस्ट्री इनके पास है। इसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है, इसमें एग्जाम्पशन भी मिला था, जो भी सिक्स शेड्यूल एरिया है और आईएलपी एरिया है, ये सभी को यहाँ पे सीएबी से एग्जाम्पशन मिला था। सिक्स शेड्यूल एरिया में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम आता है। आईएलपी यानी इनर लाइन परमिट, इसके अंदर तीन स्टेट आता है, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड, ठीक है।
इसके अंदर जो नॉर्मली यहाँ पे सिटीजनशिप में 11 इयर्स यहाँ पे इंटरवल लगता था सिटीजनशिप पाने के लिए, वो जो है कम होके 5 इयर्स हो चुका है, ठीक है। इसके अंदर जो है थर्ड शेड्यूल, जो कि आपको शेड्यूल हम जब हम लोग पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग जानेंगे। इसके अंदर जो नेचुरलाइजेशन जो कि हम लोग इस वीडियो में डिस्कस किए हैं, इसके अंदर जो नॉर्मली 11 इयर्स लगता था सिटीजनशिप के लिए वो रिड्यूस होकर 5 इयर्स हो चुका है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है, इसको इम्प्लीमेंट करने वाला सबसे पहला स्टेट उसका नाम है उत्तर प्रदेश। इसके अगेंस्ट में सबसे पहला जो बिल पास किया था उसका नाम है केरला, ठीक है। तो दोनों आपको याद रखना है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फंडामेंटल राइट डिस्कस करेंगे। तो डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं और आज का क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे फंडामेंटल राइट के बारे में। ये जो है पार्ट नंबर 3 में दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में, और आर्टिकल 12 से लेकर 35 में आपको मिलेगा फंडामेंटल राइट्स। तो आपको दोनों याद रखना है। फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था? यूएसए से लिया गया था। एट प्रेजेंट में फंडामेंटल राइट कितना है? 6 है। जब संविधान लिखा गया था उस समय कितना था? 7 था, लेकिन एक रिमूव किया गया है। उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला जो फंडामेंटल राइट है उसका नाम है right to equality. Right to equality सबसे पहला है। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट टू फ्रीडम। उसका जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन। उसके बाद नेक्स्ट जो है उसका नाम है right to freedom of religions, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट है उसका नाम है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसका नाम है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। तो आइए इसको हम लोग वन बाय वन डिस्कशन करते हैं। राइट टू इक्वलिटी आपको आर्टिकल नंबर 14 से 18 में दिया हुआ है। उसके बाद राइट टू फ्रीडम 19 से लेकर 22, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद, उसके बाद जो नेक्स्ट है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन 23, 24 आर्टिकल में आपको मिलेगा। उसके बाद right to freedom of religion ये जो है 25 से लेकर 28 आर्टिकल में मिलेगा। उसका जो नेक्स्ट है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, ये आपको 29 और 30 आर्टिकल में मिलेगा, ठीक है। उसका जो नेक्स्ट है right to constitutional remedy article number 32 में मिलेगा, ठीक है। तो आइए डिस्कशन को हम लोग वन बाय वन करते हैं। राइट टू इक्वलिटी के अंदर जो है, राइट टू इक्वलिटी के अंदर सबसे पहला जो है उसका नाम है इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये आर्टिकल नंबर 14 में है, ठीक है। उसका जो नेक्स्ट है आर्टिकल नंबर 15 में, इसमें क्या है, prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। तो ये पूछ सकता है डिस्क्रिमिनेशन जो है कौन सा आर्टिकल में दिया है, तो आर्टिकल नंबर 15 में दिया है। Right to opportunity in matters of public employment, तो एम्प्लॉयमेंट में इक्वलिटी जो है कौन सा आर्टिकल में दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर 16 में। एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ये बहुत बार पूछा है एग्जाम में, ये जो है आर्टिकल नंबर 17 में दिया हुआ है। उसके बाद एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, ये जो है आर्टिकल नंबर 18 में दिया हुआ है, तो आपको ये आर्टिकल भी याद रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे राइट टू फ्रीडम। इसके अंदर जो आर्टिकल है सबसे पहला उसका वो आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 19। इसके अंदर दिया है protection of certain right regarding speech, यानी बोलने का जो आज़ादी होता है, expression, assembly, association, movement, resident and profession. इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 20, इसके अंदर protection in respect of conviction for offences दिया हुआ है। नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 21, इसमें दिया है protection of life and personal liberty, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है protection against arrest and detention in certain cases, article number 22 में दिया हुआ है।
आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट जो है राइट टू एजुकेशन जो है ये संविधान में नहीं था, इसको बाद में ऐड किया गया था, 2002 में इसको ऐड किया गया था और इसका आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 21 ए। इसमें क्या दिया हुआ है, article 21 A state that state shall provide free and compulsory education के बारे में दिया है, 6 से 14 जो एज ग्रुप है, ठीक है। इसका जो नेक्स्ट फंडामेंटल राइट है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन, इसमें आर्टिकल नंबर 23 में क्या दिया है देख लेते हैं। Prohibition of human trafficking and force labour, इसमें आर्टिकल नंबर 23 में दिया है। नेक्स्ट जो है आर्टिकल नंबर 24 में prohibition of employment of children in any factory, देख सकते हैं जो फैक्ट्री में जो बच्चा काम करते हैं इसके अगेंस्ट में जो आर्टिकल है उसका नाम है आर्टिकल नंबर 24। आगे जो नेक्स्ट आर्टिकल है right to freedom of religion, इसके अंदर सबसे पहला आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 25। इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है freedom of conscience and right to profess practice and propagate one's religious belief. Article number 26 में दिया है freedom to manage religious affairs. उस इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 27, इसमें दिया है freedom from taxation for promotion of any particular religion, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 28, इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है freedom from attendance of religious instruction और religious worship in certain educational institution, article number 28 में दिया है। नेक्स्ट जो फंडामेंटल राइट है उसका नाम है कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, इसमें दिया है, क्या दिया है आइए देख लेते हैं। आर्टिकल नंबर 29 में दिया है protection of interest of minority. Next article है आर्टिकल नंबर 30, इसमें दिया है right of minority to establish and administer educational institution, article number 30 में दिया है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 31, ये डिलीट हो चुका है, ये आप संविधान में नहीं है। इसमें क्या था, इसमें था राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी, इसको रिमूव किया गया था 44 अमेंडमेंट करके 1978 ईयर में, तो आपको याद रखना है। राइट टू प्रॉपर्टी अब क्या है, एक लीगल राइट है, ये भी आपको पॉइंट ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट फंडामेंटल राइट है उसका नाम है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। ये जो है आर्टिकल नंबर 32 में दिया हुआ है और आर्टिकल 32 यूज़ करके कोई भी आदमी सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच कर सकता है रिट फाइल करने के लिए, और हाई कोर्ट में अप्रोच करने के लिए आर्टिकल नंबर 226 यूज़ किया जाता है। आर्टिकल 32 को बी आर अंबेडकर ने बोले थे heart and soul of the Indian constitution, यानी बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 32, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे रिट। रिट, रिट कितना टाइप का होता है, 5 टाइप का होता है। सबसे पहला जो है उसका नाम है हेबियस कॉर्पस, नेक्स्ट है मैंडमस, नेक्स्ट है सर्सरी और नेक्स्ट है प्रोहिबिशन और नेक्स्ट है कोरेंटो। आपको बस नाम याद रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में पूछ सकते हैं तो यहाँ से मीनिंग पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंडियन पॉलिटिकल लेक्चर को हम लोग कंटिन्यू करते हैं और आज का क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे directive principle of state policy और फंडामेंटल ड्यूटी। तो सबसे पहले directive principle of state policy का आर्टिकल कितना है, 36 से लेकर 51 तक डीपीएसपी है, इसका पार्ट है 4। नेक्स्ट फंडामेंटल ड्यूटी इसका पार्ट है 4A और इसका आर्टिकल है 51 ए। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं directive principle of state policy DPSP. DPSP का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था, आयरलैंड कंट्री से। डीपीएसपी क्या है, directive principle are broad guiding principle that state shall keep in mind while formulating policy and enacting law. तो एक क्या है, ब्रॉड गाइडिंग प्रिंसिपल है जो कि स्टेट को ध्यान में रखना होता है। इसका नेचर जो है नॉन जस्टिसेबल है, यानी इसको लेके आप हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में कंप्लेंट करने के लिए नहीं जा सकते हैं। यहाँ पे आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट डीपीएसपी है उसको याद रखना है, जैसे कि आर्टिकल नंबर 40 में जो दिया है विलेज पंचायत के बारे में, ये आपको याद रखना है। आर्टिकल नंबर 42 में दिया है मैटरनिटी रिलीफ के बारे में, ये भी आपको याद रखना है। आर्टिकल नंबर 44 में दिया है यूनिफॉर्म सिविल कोड, जो कि सबसे पहला स्टेट जो अपनाया था इसको वो है गोवा, ये आपको याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 45, इसमें दिया है provision of early childhood care and education to children below the age of 6 years. इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 46, इसमें दिया है educational and economic interest of weaker section, specially यहाँ पे एसटी और एससी के बारे में दिया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 51, इसमें दिया है promotion of international peace and security. तो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वही आपको याद रखना है, क्योंकि आर्टिकल, आर्टिकल तो बहुत है, सब याद रखना पॉसिबल नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे फंडामेंटल ड्यूटी के बारे में। तो फंडामेंटल ड्यूटीज जो है पार्ट नंबर 4 ए में है और आर्टिकल इसका है 51 ए। इसका नेचर जो है नॉन जस्टिसेबल है। ये फंडामेंटल ड्यूटी जो है स्टार्टिंग में नहीं था, जब संविधान लागू हुआ था 1950 ईयर में तब नहीं था, इसको बाद में ऐड किया गया था। तो कब ऐड किया गया था? 42 अमेंडमेंट 1976 में ऐड किया गया था, ठीक है। किसका रिकमेंडेशन से किया गया था? सरवन सिंह कमेटी का रिकमेंडेशन था। ये जो है कहाँ से लिया गया था कॉन्सेप्ट जो है इसका यूएसएसआर से लिया गया था। जब ऐड किया गया था उस समय फंडामेंटल ड्यूटी कितना था? 10 था, पर अब 10 नहीं है, ठीक है। अब कितना है हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो जो जो इंपॉर्टेंट आपका जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है वो आपको याद रखना है, जैसे कि यहाँ पे दिया है ए नंबर में जो है abide by the constitution and respect its ideals and institution, national flag and national anthem. तो जो जो इंपॉर्टेंट है मैं यहाँ पे टिक कर दे रहा हूँ, ये दोनों तीनों देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो और इम्पोर्टेंट है, जो एट प्रेजेंट में फंडामेंटल ड्यूटीज़ कितना है ये क्वेश्चन पूछेगा तो आपको मार्क करना होगा 11। पहले 10 था पर अब हो गया है 11, ठीक है। 86 अमेंडमेंट में 2002 में एक नया ऐड किया गया था आर्टिकल, वो आर्टिकल है 51 ए और के, ठीक है, 51 ए के, 51 ए और के इसको ऐड किया गया था, क्योंकि स्टार्टिंग में तो 51 ए में आपको फंडामेंटल ड्यूटी तो है ही, ठीक है, लेकिन 51 ए का के ऐड किया गया था, ठीक है। इसमें दिया है ईच पेरेंट्स और guardian to provide opportunity for education to his child और ward between the age of 6 to 14, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग देख लेते हैं इससे पहले का वीडियो में हम लोग क्या-क्या डिस्कस कर चुके हैं। इससे पहले का वीडियो में हम लोग यूनियन एंड इट्स टेरिटरी के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, सिटीजनशिप के बारे में, fundamental right, DPSP, fundamental duty discuss कर चुके हैं। और आज का वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे पार्ट नंबर 5 के अंदर यूनियन गवर्नमेंट। इसका आर्टिकल है 52 से लेके 151। इसके अंदर आज हम लोग डिस्कस करेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में। यूनियन का जो है डिवीजन 3 पार्ट में है। सबसे पहले है लेजिस्लेटिव, उसके बाद नेक्स्ट है एग्जीक्यूटिव और नेक्स्ट है जुडिशरी। लेजिस्लेटिव का मतलब होता है जो कानून बनाता है, यानी लॉ मेकर जिसको कहा जाता है। एग्जीक्यूटिव मतलब जो इंप्लीमेंट करता है, और जुडिशरी माने जो जांच करता है, ठीक है, जो जस्टिस दिलाता है। लेजिस्लेटिव में दो आते हैं, एक होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, दूसरा होता है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के अंदर लोकसभा और राज्यसभा के बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है।
एग्जीक्यूटिव में भी प्रेसिडेंट आते हैं, उसके बाद वाइस प्रेसिडेंट, उसके बाद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जिसका हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है केग, उसके बाद अटॉर्नी जनरल, ठीक है। उसके बाद जुडिशरी के अंदर हम लोग जानेंगे और जो आता है वो आता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए इस वीडियो में हम लोग डिस्कस कर, करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में, ठीक है। प्रेसिडेंट के बारे में पार्ट नंबर फाइव में दिया हुआ है और इसका आर्टिकल जो है फिफ्टी टू से लेके वन फिफ्टी वन के अंदर आता है। प्रेसिडेंट जो है एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं किसी भी स्टेट का और सबसे पहला सिटीजन प्रेसिडेंट ही होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं प्रेसिडेंट बनने के लिए क्वालिफिकेशन मिनिमम आपको इंडियन सिटीजन तो चाहिए, उसके बाद आपका मिनिमम एज थर्टी फाइव ईयर्स चाहिए प्रेसिडेंट बनने के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन में कौन पार्टिसिपेट करता है। तो जितना भी इलेक्टेड मेंबर होता है लोकसभा और राज्यसभा का, लोक लोकसभा और राज्यसभा का जितना भी इलेक्टेड मेंबर होता है ये पार्टिसिपेट करते हैं। और स्टेट के अंदर जो लेजिस्लेटिव असेंबली जो होता है उसका इलेक्टेड मेंबर पार्टिसिपेट करते हैं जितना भी स्टेट है। और जो है यूनियन टेरिटरी के अंदर पौंडीचेरी और जो दिल्ली है उसका जो है लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो आपको याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पढ़ भी सकते हैं वीडियो को पॉज करके। इसके बाद जो आपको ये भी याद रखना है कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो मेंबर होते हैं वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग जानेंगे टेन्योर जो है प्रेसिडेंट का टेन्योर कितना होता है, फाइव ईयर्स के लिए होता है। उसके बाद प्रेसिडेंट को रिजाइन देना होता है। प्रेसिडेंट जो है रिजाइन किसको देते हैं, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को देते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट का जो सैलरी एट प्रेजेंट में कितना है, फाइव लाख है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, यदि प्रेसिडेंट का पोस्ट वैकेंट हो जा रहा है तो कौन फिलअप करेंगे, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। यदि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भी नहीं रहे तो कौन फिलअप करेंगे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। यदि ये भी नहीं रहे तो कौन फिलअप करेंगे, सीनियर मोस्ट जो जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट का वो फिलअप करेंगे, ठीक है। सबसे पहला प्रेसिडेंट का नाम क्या है, उनका नाम है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि दो बार के लिए प्रेसिडेंट बने थे, ठीक है। एट प्रेजेंट में कौन प्रेसिडेंट है, उनका नाम है रामनाथ कोविंद, जो कि फोर्टीन नंबर का प्रेसिडेंट है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है आर्टिकल नंबर 61 यूज़ करके, लेकिन उसके लिए 14 डेज का नोटिस भी देना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे प्रेसिडेंट का पावर। तो प्रेसिडेंट का बहुत सारा पावर है, उसमें से सबसे पहला पावर है कि अपॉइंटमेंट करना या फिर रिमूवल करना है, किसको, प्राइम मिनिस्टर को, या फिर जो यूनियन मिनिस्टर होते हैं उनको, या फिर जज को, या फिर गवर्नर्स को, ठीक है। तो गवर्नर्स को या फिर अपॉइंट करना आर्मी, आर्मी का चीफ, नेवी का चीफ और एयरफोर्स का चीफ, ठीक है। इसको अपॉइंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे याद रखना है कि प्रेसिडेंट जो है बारह मेंबर को राज्यसभा में नॉमिनेट करते हैं और दो जो है लोकसभा में नॉमिनेट करते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट जो है वार डिक्लेयर कर सकते हैं प्रेसिडेंट ही, ठीक है। उसके बाद प्रेसिडेंट के पास वीटो पावर होता है और आर्टिकल नंबर 72 यूज़ करके प्रेसिडेंट जो है किसी को मृत्यु का सज़ा को उसको माफ़ भी करा सकते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट जो है प्रेसिडेंट के पास ऑर्डिनेंस पावर होता है। ऑर्डिनेंस मतलब होता है जब जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं रहेगा तो कोई बिल को पास कराना होगा, होता है तो प्रेसिडेंट के पास ये पावर होता है, उसको पास करा देंगे, ठीक है। उसका आर्टिकल क्या है? 123, तो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे इमरजेंसी पावर के बारे में। तो इमरजेंसी पावर से भी क्वेश्चन बहुत सर बहुत बार पूछा है, ठीक है। इमरजेंसी पावर का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया लिया गया था? ये लिया गया था जर्मनी से। ये भी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन हो, हो जाएगा, ठीक है, जर्मनी से लिया गया था। इमरजेंसी जो है तीन तरह से होता है, तीन तरह का होता है। सबसे पहले होता है नेशनल इमरजेंसी, नेक्स्ट होता है प्रेसिडेंट रूल, ठीक है, जिसको हम लोग स्टेट इमरजेंसी बोलते हैं, और नेक्स्ट होता है फाइनेंशियल इमरजेंसी, ठीक है। नेशनल इमरजेंसी जो है आर्टिकल नंबर 352 में यूज़ करके प्रेसिडेंट इसको लागू करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट इमरजेंसी है जो प्रेसिडेंट रूल जो हर बार लगता ही है मैक्सिमम स्टेट में, वो जो उसका आर्टिकल क्या है, उसका आर्टिकल है 356। और नेक्स्ट जो है फाइनेंशियल इमरजेंसी जिसका आर्टिकल है 360। फाइनेंशियल इमरजेंसी इंडिया में अभी तक नहीं लगा है। प्रेसिडेंट रूल जो कि स्टेट जो इमरजेंसी है ये तो बहुत बार लगते रहता है। नेशनल इमरजेंसी इंडिया में तीन बार लगा है, तो तीनों का आपको याद याद रखना है। सबसे पहले लगा था 1962 में इंडिया और चाइना के बीच में, उसके बाद लगा नेक्स्ट 1971 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, और नेक्स्ट लगा था 1975 में इंटरनल डिस्टर्बेंस के लिए लगाया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। ये डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है एग्जीक्यूटिव का पार्ट है यूनियन गवर्नमेंट के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है। नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है एक्स ऑफिशियो चेयरमैन है किसका, राज्यसभा का। वाइस प्रेसिडेंट बनने के लिए मिनिमम एज 35 ईयर चाहिए। वाइस प्रेसिडेंट हो या फिर प्रेसिडेंट हो या फिर गवर्नर हो, इसको बनने के लिए मिनिमम एज 35 ईयर ही चाहिए, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट को ओथ कौन दिलाते हैं? प्रेसिडेंट दिलाते हैं। वाइस प्रेसिडेंट जो है रिजाइन किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को देते हैं। वाइस प्रेसिडेंट का जो मैक्सिमम टर्म है कितना है? 5 ईयर्स है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, सबसे पहला वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन बने थे? उनका नाम है सर्वपल्ली राधाकृष्णन, दो बार के लिए बने थे। और एक वाइस प्रेसिडेंट हैं, दो बार के लिए बने थे, उनका नाम है हमीद अंसारी। एट प्रेजेंट में जो वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है उनका पोजीशन कितना है? 15 है, उनका नाम है एम वेंकैया नायडू। यदि पर्सन वाइज पूछेगा तो उनका पोजीशन होगा 13, तो दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। आगे चलेंगे नेक्स्ट, इनका इलेक्शन प्रोसेस में कौन पार्टिसिपेट करता है? बोथ हाउस का जो इलेक्टेड मेंबर है, लोकसभा और राज्यसभा का दोनों पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हेड कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर होते हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है गवर्नमेंट का भी हेड होते हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है लिंक का काम करते हैं कैबिनेट और प्रेसिडेंट के बीच में। प्राइम मिनिस्टर जो है हेड होते हैं न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी का, नीति आयोग का, appointment committee of the cabinet का, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी का, department of space and ministry of personnel का, Public grievances and pension का हेड होते हैं। प्राइम मिनिस्टर जो है चीफ एडवाइजर के रूप में काम करते हैं प्रेसिडेंट का, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है। प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए यदि लोकसभा से कोई पर्सन बन बन रहा है तो उसके लिए मिनिमम एज चाहिए ट्वेंटी फाइव ईयर्स। यदि राज्यसभा से कोई प्राइम मिनिस्टर बन रहा है तो उसके लिए मिनिमम एज थर्टी ईयर्स चाहिए। तो दोनों आपको याद रखना है, ट्वेंटी फाइव या फिर थर्टी, डिपेंड करता है आपको क्वेश्चन में क्या पूछा है, ठीक है। नेक्स्ट आपको याद रखना है प्राइम मिनिस्टर को ओथ कौन दिलाते हैं, प्रेसिडेंट दिलाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है प्राइम मिनिस्टर का टर्म कितना होता है, जनरली फाइव इयर्स का होता है, लेकिन ऐसा नहीं है जब तक उनके पास मेजोरिटी होगा तब तक ही रहेगा, ठीक है। और एट प्रेजेंट में जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका पोजीशन क्या है, उनका पोजीशन यदि व्यक्ति वाइज पूछेगा तो फोर्टीन होगा, यदि सीरियल वाइज पूछेगा तो सेवनटीन होगा। तो दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे प्रीवियस प्राइम मिनिस्टर के बारे में। तो सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर कौन थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, और सबसे पहला प्रधानमंत्री भी यही थे, ठीक है। पहला वुमेन प्राइम मिनिस्टर जिनको भारत रत्न अवार्ड मिला था उनका नाम है इंदिरा गांधी, ठीक है। नेक्स्ट आपको याद रखना है Indian prime minister receive highest Pakistan civilian award, उनका नाम है मोरारजी देसाई, ठीक है। सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है, राजीव गांधी। और सबसे पहला प्राइम मिनिस्टर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उनका नाम है पंडित जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, आर्टिकल नंबर सेवेंटी फोर वन में दिया हुआ है कि क्या होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का हेड कौन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं। All other minister appointed by president on advice of prime minister. और जितना भी यहाँ पे जो कैबिनेट का मिनिस्टर्स होता है, जो भी मिनिस्टर होता है उसको अपॉइंट कौन करते हैं, प्रेसिडेंट करते हैं, लेकिन एडवाइस किससे लेना पड़ता है, प्राइम मिनिस्टर से, ठीक है। और जितना भी पोर्टफोलियो का एलोकेशन होता है कौन करते हैं, उसको भी कौन करते हैं, प्राइम मिनिस्टर ही करते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर तीन पार्ट होता है, एक होता है कैबिनेट मिनिस्टर्स, नेक्स्ट होता है minister of state with independent charge, और नेक्स्ट होता है डिप्यूटी मिनिस्टर जिसको हम लोग बोलते हैं मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट के बारे में। तो आइए इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं जो कैबिनेट रैंक का जो मिनिस्ट्री का पोस्ट है उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर तीन पोस्ट आता है, सबसे पहले आता है कैबिनेट मिनिस्टर्स, उसके बाद नेक्स्ट आता है minister of state with independent charge, और नेक्स्ट आता है डिप्यूटी मिनिस्टर्स। डिप्यूटी मिनिस्टर जो होते हैं वो कैबिनेट मिनिस्टर्स को हेल्प करते हैं, और बाकी जो है minister of state with independent charge जो होता है ये इंडिपेंडेंट बॉडी है, ये किसी को हेल्प नहीं करते हैं। हम लोग इस वीडियो में कैबिनेट मिनिस्टर के अंदर टोटल ट्वेंटी थ्री पोस्ट है उसके बारे में जानेंगे, और minister of state with independent charge इसके अंदर नाइन मिनिस्ट्री है इसके बारे में जानेंगे, और डिप्यूटी मिनिस्टर इसके अंदर थर्टी मिनिस्ट्री है इसके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन भी नहीं पूछता है, ठीक है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर कौन है, श्री नरेंद्र मोदी। इनके पास और भी क्या मिनिस्ट्री है, ministry of personnel, public grievances and pension, department of atomic energy, और नेक्स्ट क्या है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस। इनके पास और भी क्या है, all important policy issues and other portfolios not allocated to any minister, इनके पास ही रहता है, ठीक है। तो शुरू करते हैं और भी हम लोग कैबिनेट मिनिस्टर्स। तो कैबिनेट मिनिस्टर्स में सबसे पहला जो पोस्ट है उनका नाम क्या है, श्री राजनाथ सिंह। इनके पास क्या मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस।
नेक्स्ट जो है नितिन जयराम गडकरी, इनके पास क्या है? Ministry of road transport and highway, ministry of micro small and medium enterprises. Next जो है निर्मला सीतारमन, इनके पास क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और ministry of corporate affairs. Next जो है अमित शाह, इनके पास क्या है? होम मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स जो है। Next Shri D V Sadananda Gowda, इनके पास क्या है? Ministry of chemical and fertilizers. Next जो है श्री रामविलास पासवान, इनके पास क्या है? Ministry of consumer affairs, food and public distribution, ठीक है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट जो है श्री नरेंद्र सिंह तोमर, इनके पास क्या है? Ministry of agriculture and farmer welfare, ministry of rural development और क्या है? Ministry of Panchayati Raj. Next Shrimati Harsimrat Kaur Badal, इनके पास क्या है? Ministry of food processing industry. Next है डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, इनके पास क्या है? Ministry of external affairs. Next जो है श्री रविशंकर प्रसाद, इनके पास क्या है? Ministry of law and justice, ministry of communication, ministry of electronic and information technology. Next है श्री थावर चंद गहलोत, इनके पास क्या है? Ministry of social justice and empowerment. उसके बाद नेक्स्ट है श्री रमेश पोखरियाल निशंक, इनके पास क्या है? Ministry of human resource and development, जिसको हम शॉर्ट में एचआरडी बोलते हैं। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट है उनका नाम है श्री अर्जुन मुंडा, इनके पास क्या है? Ministry of tribal affairs. Next doctor Harshvardhan, इनका नाम बहुत सुने होंगे न्यूज में, ministry of health and family welfare, ministry of science and technology, ministry of art sciences, ठीक है। नेक्स्ट है श्री पीयूष गोयल, इनके पास कौन सा मिनिस्ट्री है? Ministry of railways, ministry of commerce and industry. Next Smriti Zubin Irani, इनके पास क्या है? Ministry of women and child development और क्या है? Ministry of textiles. नेक्स्ट है श्री प्रकाश जावड़ेकर, इनके पास क्या है? Ministry of environment, forest and climate change, ministry of information and broadcasting और क्या है? Ministry of heavy industry and public enterprises. Next है श्री धर्मेंद्र प्रधान, इनके पास क्या है? Ministry of petroleum and natural gas और मिनिस्ट्री ऑफ स्टील्स। आगे नेक्स्ट है श्री मुख्तार अब्बास नकवी, इनके पास क्या है? Ministry of minority affairs. Next है महेंद्र नाथ पांडे, इनके पास क्या है? Ministry of skill development and entrepreneurship. उसके बाद नेक्स्ट है श्री गजेंद्र सिंह शेखावत, इनके पास क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। नेक्स्ट है श्री प्रहलाद जोशी, इनके पास क्या है? Ministry of parliamentary affairs, ministry of coals और मिनिस्ट्री ऑफ माइंस। उसके बाद नेक्स्ट है श्री गिरिराज सिंह, इनके पास क्या है? इनके पास है ministry of animal husbandry, dairy and fisheries. तो ये था 23 कैबिनेट मिनिस्टर का पोस्ट। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे इंडिपेंडेंट जो बॉडी है, यानी minister of state with independent charge. तो सबसे पहले यहाँ पे हैं श्री संतोष कुमार गंगवार, इनके पास क्या है? Ministry of labour and employment. उसके बाद नेक्स्ट है श्री श्रीपद यसो नायक, इनके पास क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। इसका फुल फॉर्म क्या होता है आयुष का? आयुर्वेद, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी, ठीक है। नेक्स्ट है श्री किरण रिजिजू जी, इनके पास क्या है? Ministry of youth affairs and sport. Next है श्री राव इंद्रजीत सिंह, इनके पास क्या है? Ministry of planning. नेक्स्ट है डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके पास क्या है? Ministry of development of north eastern region. Next है श्री प्रहलाद सिंह पटेल, इनके पास क्या है? Ministry of culture and tourism. आगे नेक्स्ट जो है उनका नाम है राज राजकुमार सिंह, इनके पास क्या है? Ministry of power, ministry of new and renewable energy. उसके बाद नेक्स्ट है मनसुख एल मांडविया, इनके पास क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग। उसके बाद श्री हरदीप सिंह पुरी के पास क्या है? Ministry of housing and urban affairs. और नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। तो ये सब था मिनिस्ट्री के बारे।
इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे controller and auditor general of India, जिसको हम लोग शॉर्ट में केग बोलते हैं। केग को अपॉइंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं, आर्टिकल नंबर 141 यूज करते हुए। केग का टेन्योर कितना होता है? छः इयर्स होता है या फिर 65 इयर्स होता है, दोनों में से जो पहले होगा। केग को ओथ कौन दिलाते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया दिलाते हैं। केग का काम क्या है? Audit all receipt and expenditure of union and state government. जितना भी यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट का यहाँ पे रिसिप्ट है या फिर एक्सपेंडिचर है उसको ऑडिट करते हैं। सबसे पहला केग का नाम क्या है? भी नरा नरहरि राव, ठीक है, भी नरहरि राव सबसे पहला केग थे। एट प्रेजेंट में जो केग हैं उनका नाम है जी सी मुर्मू। जी सी मुर्मू एट प्रेजेंट में इंडिया का केग हैं, ठीक है। इससे पहले थे राजीव महर्षि, लेकिन अब कौन है? अब है जी सी मुर्मू। तो ये आपको याद रखना है बहुत ही अच्छी तरह से, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के बारे में जो है आर्टिकल नंबर 76 में दिया हुआ है। इनको अपॉइंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। इनका जो टर्म है कोई फिक्स नहीं है, जब तक प्रेसिडेंट का प्लीजर होगा तब तक रहेंगे। एट प्रेजेंट में जो अटॉर्नी जनरल है उनका नाम क्या है? उनका नाम है के के वेणुगोपाल, ठीक है। इनका क्वालिफिकेशन क्या होता है? सिमिलर टू सुप्रीम कोर्ट का जो जज होते हैं उनके उनके बराबर ही होता है क्वालिफिकेशन। ये जो है फर्स्ट लॉ ऑफिसर हैं, ये जो है भारत सरकार का सरकारी वकील हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। हाईएस्ट लॉ ऑफिसर हैं किसी भी कंट्री यानी इंडिया के लिए सबसे हाईएस्ट लॉ ऑफिसर कौन है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ही है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे सोलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में। सोलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो है सेकेंड लॉ ऑफिसर होते हैं। एट प्रेजेंट में जो है उनका नाम है तुषार मेहता। ये जो है लीगल एडवाइजर हैं। इनका जो है टेन्योर फिक्स नहीं होता है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा, नेक्स्ट वीडियो में तो आइए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के बारे में। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के अंदर लोकसभा और राज्यसभा आता है, तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे। ये सब किसका पार्ट है? लेजिस्लेटिव का पार्ट है। तो स्टार्ट करते हैं। पार्लियामेंट क्या है? एक हाईएस्ट लॉ मेकिंग बॉडी है, ठीक है। उसके बाद इसका आर्टिकल क्या है? इसका आर्टिकल है सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन आर्टिकल में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के बारे में दिया है। पार्लियामेंट का दो पार्ट होता है, एक होता है लोकसभा, दूसरा होता है राज्यसभा। इसके बारे में हम लोग जानेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं लोकसभा में कितना सेशन होता है। तीन सेशन होता है। सबसे पहले बजट सेशन, उसके बाद मानसून सेशन, उसके बाद नेक्स्ट होता है विंटर सेशन। सबसे बिगेस्ट सेशन होता है बजट सेशन, ठीक है, और सबसे छोटा सेशन होता है विंटर सेशन। तो दोनों आपको याद रखने हैं। लोकसभा और राज्यसभा में दो आवर होता है, एक होता है क्वेश्चन आवर और नेक्स्ट होता है जीरो आवर्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। जो फर्स्ट आवर होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्वेश्चन आवर, और जो क्वेश्चन आवर के बाद इमीडिएटली जो आवर होता है उसको हम लोग बोलते हैं जीरो आवर्स। तो आपको याद रखना है, ठीक है। आगे हम लोग इसके बाद डिस्कस करते हैं लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। तो लोकसभा को कहा जाता है लोअर हाउस और इसको और भी कहा जाता है हाउस ऑफ पीपुल, ठीक है। और वहीं पे राज्यसभा को कहा जाता है अपर हाउस और इसको कहा जाता है काउंसिल ऑफ स्टेट, ठीक है। यहाँ जो मेंबर्स रिप्रेजेंट करते हैं उनको कहा जाता है पीपुल्स ऑफ इंडिया, और राज्यसभा में जो रिप्रेजेंट करते हैं उनको कहा जाता है द स्टेट ऑफ इंडिया, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको याद रखना है, लोकसभा एक टेम्प्रोरी हाउस है, ये तब तक रहता है जब तक इसके पास मेजोरिटी रहता है, लेकिन वहीं पे राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है, इसका वन थर्ड मेंबर रिटायर होते हैं हर सेकेंड ईयर में, ठीक है। जनरली लोकसभा का जो टेन्योर होता है फाइव इयर्स का होता है, लेकिन ऐसा नहीं है जब तक इसके पास मेजोरिटी है तब तक ही रहेगा लोकसभा का सेशन, ठीक है। लेकिन राज्यसभा एक परमानेंट हाउस है, इसीलिए इसका टर्म जो है सिक्स ईयर का होता है टेन्योर, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करते हैं कॉम्पोजिशन लोकसभा का। सो सबसे पहले आपको याद रखना है आर्टिकल नंबर 81 में दिया है कॉम्पोजिशन के बारे में, ठीक है। इसका कॉम्पोजिशन टोटल यहाँ पे सीट है 552, मैक्सिमम सीट कितना है लोकसभा का 552, तो एग्जाम में बहुत बार पूछा है। इसका डिवीजन जो है 530 जो है स्टेट से आता है, ठीक है, 530 स्टेट से, 20 जो है यूटी से आता है और दो जो है प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से, ठीक है। उसके बाद वहीं पे आपको लोकसभा लोकसभा का कॉम्पोजिशन हम लोग देख चुके हैं। अब नेक्स्ट हम लोग जानेंगे राज्यसभा का कॉम्पोजिशन क्या है। राज्यसभा का कॉम्पोजिशन जो है आर्टिकल नंबर 80 में दिया है। इसका मैक्सिमम सीट होता है 250, इसमें इसमें से 238 जो है यूटी और स्टेट से आता है और 12 जो है प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। यानी लोकसभा में कितना नॉमिनेट करते हैं दो, और राज्यसभा में कितना नॉमिनेट करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया 12 करते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना है एट प्रेजेंट में, एट प्रेजेंट में लोकसभा का मैक्सिमम सीट कितना है, लोकसभा का सीट है 545 प्रेजेंट में। इसके अंदर 530 स्टेट से, स्टेट, स्टेट से आते हैं और 13 जो है यूटी से और दो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। वहीं पे राज्यसभा में एट प्रेजेंट में कितना सीट है 245 है, इसमें से 233 जो है 233 जो है यूटी और स्टेट से आते हैं और 12 जो है प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है ये पॉइंट, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे जो इलेक्शन होता है लोकसभा में डायरेक्ट इलेक्शन होता है, हम सभी लोग पार्टिसिपेट करते हैं, तो यहाँ इलेक्शन जो है डायरेक्ट इलेक्शन होता है, लेकिन राज्यसभा में इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है लोकसभा का सबसे पहला स्पीकर कौन बने थे, उनका नाम है जी वी मावलंकर। कब बने थे? 1952 ईयर में। और राज्यसभा का चेयरमैन होते हैं तो सबसे पहला चेयरमैन का नाम क्या है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। कब बने थे? 1952 ईयर में। दोनों का ईयर सेम है, ठीक है। उसके बाद एट प्रेजेंट में स्पीकर कौन है लोकसभा का, उनका नाम है ओम बिरला, ठीक है। वहीं पे प्रेजेंट में राज्यसभा का जो प्रेजेंट चेयरमैन है उनका नाम क्या है? एम वेंकैया नायडू, ठीक है। और डिप्टी स्पीकर कौन है लोकसभा का, ये वैकेंट पोस्ट है, कोई नहीं है। वहीं पे राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन कौन है? हरिवंश नारायण सिंह, तो याद रखना है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, लोकसभा में जाने के लिए आपको मिनिमम एज 25 ईयर चाहिए, वहीं पे राज्यसभा में जाने के लिए आपको मिनिमम एज 30 ईयर्स चाहिए, तो दोनों आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद एट प्रेजेंट में जो सेशन चल रहा है लोकसभा का वो कितना सेशन है, 17 सेशन है, ये भी पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सब था लोकसभा और राज्यसभा के बारे में जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट था, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो यहीं से पूछेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे types of bill. Bill generally चार प्रकार का होता है। सबसे पहले होता है मनी बिल। मनी बिल सिर्फ लोकसभा में जा सकता है, इसका जो आर्टिकल है आर्टिकल 110 है, ये जो है मैक्सिमम लोकसभा में 14 डेज तक रह सकता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो बिल है उसका नाम है ऑर्डिनरी बिल। ये लोकसभा और राज्यसभा दोनों हाउस में जा सकता है, ये मैक्सिमम सिक्स मंथ तक रह सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो बिल है फाइनेंशियल बिल, जो फाइनेंस से रिलेटेड बिल होता है। और नेक्स्ट है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल, इसका आपको या आर्टिकल याद रखना है, आर्टिकल है 368, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के बारे में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जो है जुडिशरी का पार्ट है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का फॉर्मेशन कब हुआ था? 28 जनवरी 1950 ईयर में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में टोटल जज कितना है? 33 प्लस 1 है, ठीक है। इसका आर्टिकल कितना है? आर्टिकल 124 से लेकर 147 तक। सुप्रीम कोर्ट का जो जज होते हैं उनको अपॉइंटमेंट कौन दिलाते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया दिलाते हैं। इसका टर्म कितना होता है? 65 ईयर तक होता है। क्वालिफिकेशन क्या है सुप्रीम कोर्ट ऑफ जज बनने के लिए? तो सबसे पहला क्वालिफिकेशन 5 ईयर जज होना पड़ेगा किसी भी हाई कोर्ट में, या फिर 10 ईयर्स का एडवोकेट होना पड़ेगा हाई कोर्ट में, या फिर एक अच्छा जूरिस्ट होना पड़ेगा प्रेसिडेंट का ओपिनियन में, ठीक है। सबसे पहला जज कौन बने थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का? उनका नाम है एच जे कन्हाई, ठीक है। और एट प्रेजेंट में जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो, अ, अ, चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है? उनका नाम है S A Bobde, Sharad Arvind Bobde, 47 number का सी जे आई है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है सबसे पहला वुमेन जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जज बनी थी उनका नाम है फातिमा बीबी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और टॉपिक जो बचा है उसको डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम लोग टाइमलाइन देख लेते हैं। तो हम लोग इस वीडियो में पार्ट नंबर 6 डिस्कस करेंगे जो कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर आता है। इसका आर्टिकल है 152 से लेके 237 तक। जैसे कि हम लोग यूनियन गवर्नमेंट डिस्कस किए थे, इसमें भी 3 पार्ट है। लेजिस्लेटिव है, इसके अंदर गवर्नर और लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल आता है। उसमें आता था लोकसभा और राज्यसभा आता था, ठीक है। और नेक्स्ट पार्ट है एग्जीक्यूटिव, इसके अंदर गवर्नर, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और एडवोकेट जनरल, और जुडिशरी के अंदर आता है हाई कोर्ट, इसके बारे में भी हम जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे council of minister. Council of minister के हेड कौन होते हैं? चीफ मिनिस्टर होते हैं। चीफ मिनिस्टर जो है स्टेट गवर्नमेंट का भी हेड होते हैं। सीएम बनने के लिए आपको मिनिमम एज 25 या फिर 30 इयर्स चाहिए। यदि कोई पर्सन लेजिस्लेटिव काउंसिल से बन रहा है तो उसके लिए 30 इयर्स चाहिए। यदि लेजिस्लेटिव असेंबली से बन रहा है तो मिनिमम एज कितना चाहिए? 25। जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा डिस्कस किए थे, यहाँ पे भी सेम है, ठीक है। उसके बाद सीएम को ओथ कौन दिलाते हैं? गवर्नर दिलाते हैं। सीएम अपना पोस्ट रिजाइन किसको देंगे? गवर्नर को ही देंगे। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे गवर्नर के बारे में। गवर्नर जो है एग्जीक्यूटिव का हेड होते हैं। गवर्नर के बारे में आर्टिकल नंबर 163 में दिया है। गवर्नर बनने के लिए मिनिमम एज 35 ईयर चाहिए। गवर्नर हो या फिर वाइस प्रेसिडेंट हो या फिर प्रेसिडेंट हो, बनने के लिए मिनिमम एज कितना चाहिए? 35 ईयर ही चाहिए। गवर्नर को ओथ कौन दिलाते हैं? हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस, ठीक है। गवर्नर रिजाइन किसको देते हैं? प्रेसिडेंट को देते हैं। गवर्नर का टर्म जो है कोई फिक्स नहीं है, जब तक प्रेसिडेंट का प्लीजर होगा तब तक रहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग गवर्नर और सीएम अपडेटेड जो है उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग अभी तक गवर्नर और सीएम के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। तो आइए इसको डिस्कस कर लेते हैं। पहले हम लोग स्टेट के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहला स्टेट है आंध्र प्रदेश। यहाँ का गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन। सीएम का नाम Y S R Jagan Mohan Reddy. Next state है अरुणाचल प्रदेश। यहाँ का गवर्नर का नाम है बी डी मिश्रा। सीएम का नाम पेमा खांडू। नेक्स्ट स्टेट है असम। यहाँ का गवर्नर का नाम है जगदीश मुखी। सीएम का नाम है सर्बानंद सोनोवाल। नेक्स्ट स्टेट है बिहार। यहाँ का गवर्नर का नाम है फागू चौहान। यहाँ का सीएम का नाम है नीतीश कुमार।
नेक्स्ट स्टेट है छत्तीसगढ़, यहाँ का गवर्नर का नाम है अनुसुईया यूके, यहाँ का सीएम का नाम है भूपेश बघेल। नेक्स्ट स्टेट है गोवा, यहाँ का गवर्नर का नाम है सत्यपाल मलिक और यहाँ का सीएम का नाम है प्रमोद सिंह सावंत। नेक्स्ट स्टेट है गुजरात, यहाँ का गवर्नर का नाम है आचार्य देवव्रत, यहाँ का सीएम का नाम है विजय भाई आर रूपानी। नेक्स्ट स्टेट है हरियाणा, यहाँ का गवर्नर का नाम है सत्यदेव नारायण आर्य और यहाँ का सीएम का नाम है मनोहर लाल खट्टर। नेक्स्ट स्टेट है हिमाचल प्रदेश, यहाँ का गवर्नर का नाम है बंदारू दत्तात्रेय और यहाँ का सीएम का नाम है जयराम ठाकुर। नेक्स्ट स्टेट है झारखंड, यहाँ का गवर्नर का नाम है द्रौपदी मुर्मू और यहाँ का सीएम का नाम है हेमंत सोरेन। नेक्स्ट स्टेट है कर्नाटक, यहाँ का गवर्नर का नाम है वाजुभाई वाला, यहाँ का सीएम का नाम है B S Yediyurappa. Next state है केरल, यहाँ का गवर्नर का नाम है आरिफ मोहम्मद खान और यहाँ का सीएम का नाम है पिनरई विजयन। नेक्स्ट स्टेट है मध्य प्रदेश, यहाँ का नया गवर्नर बनी है, ठीक है, आनंदीबेन पटेल और यहाँ का सीएम का नाम है शिवराज सिंह चौहान। नेक्स्ट स्टेट है महाराष्ट्र, यहाँ का गवर्नर का नाम है भगत सिंह कोश्यारी और यहाँ का सीएम का नाम है उद्धव ठाकरे। नेक्स्ट स्टेट है यहाँ पे मणिपुर, यहाँ का गवर्नर का नाम है नजमा हेपतुल्ला और यहाँ का सीएम का नाम है एन बीरेन सिंह। नेक्स्ट स्टेट है मेघालय, यहाँ का गवर्नर का नाम है तथागत रॉय और यहाँ का सीएम का नाम है कानराड संगमा। नेक्स्ट स्टेट है मिजोरम, यहाँ का गवर्नर का नाम है पी एस श्रीधरन पिल्लई और यहाँ का सीएम का नाम है जोरामथांगा। नेक्स्ट स्टेट है नागालैंड, यहाँ का गवर्नर का नाम है आर एन रवि और यहाँ का सीएम का नाम है नेफियू रियो। नेक्स्ट स्टेट है उड़ीसा, यहाँ का गवर्नर का नाम है गणेशी लाल और यहाँ का सीएम का नाम है नवीन पटनायक। नेक्स्ट स्टेट है पंजाब, यहाँ का गवर्नर का नाम है वीपी सिंह बदनौर और यहाँ का सीएम का नाम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, ठीक है। नेक्स्ट स्टेट है राजस्थान, यहाँ का गवर्नर का नाम है कलराज मिश्रा और यहाँ का सीएम का नाम है अशोक। नेक्स्ट स्टेट है सिक्किम, यहाँ का गवर्नर का नाम है गंगा प्रसाद और यहाँ का सीएम का नाम है प्रेम सिंह तवांग या फिर प्रेम सिंह गोले, दोनों नाम इनका चलता है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट स्टेट है तमिलनाडु, यहाँ का गवर्नर का नाम है बनवारी लाल पुरोहित, यहाँ का सीएम का नाम है एडापल्ली के पलनीस्वामी। नेक्स्ट स्टेट है तेलंगाना, यहाँ का गवर्नर का नाम है तमिलिसाई सौंदरराजन और सीएम का नाम है चंद्रशेखर राव। नेक्स्ट स्टेट है त्रिपुरा, यहाँ का गवर्नर का नाम है रमेश बैस, सीएम का नाम है विप्लव कुमार देव। नेक्स्ट स्टेट है उत्तर प्रदेश, यहाँ का गवर्नर का नाम है आनंदीबेन पटेल और यहाँ का सीएम का नाम है योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट स्टेट है उत्तराखंड, यहाँ का गवर्नर का नाम है बेबी रानी मौर्य और यहाँ का सीएम का नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। नेक्स्ट स्टेट है वेस्ट बंगाल, यहाँ का गवर्नर का नाम है जगदीप धनखड़ और यहाँ का सीएम का नाम है ममता बनर्जी। हम लोग अभी तक 28 स्टेट के बारे में देख चुके हैं। अब हम लोग यूटी के बारे में देखेंगे, 8 यूटी के बारे में। तो सबसे पहले यूटी का नाम है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, यहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है डी के जोशी। नेक्स्ट यूटी का नाम है चंडीगढ़, यहाँ का जो है एडमिनिस्ट्रेटर उनका नाम है वीपी सिंह बदनौर। नेक्स्ट यहाँ पे यूटी का नाम है Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu. ये मार्च हुआ था 26 जनवरी 2020 में ही ये मार्च हुआ, यानी पहले अलग अलग हुआ करता था। यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेटर उनका नाम है प्रफुल्ल पटेल। नेक्स्ट जो यूटी है उसका नाम है दिल्ली, दिल्ली एनसीटी है, ठीक है, ये भी आपको पॉइंट याद रखना है। यहाँ का गवर्नर का नाम क्या है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है अनिल बैजल। और दिल्ली और पुडुचेरी दो ही यहाँ पे यूटी है जिसके पास सीएम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ का सीएम का नाम है अरविंद केजरीवाल। नेक्स्ट यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर यूटी, इसका जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर उनका नाम है मनोज सिन्हा, जो कि हाल ही में बने हैं, ठीक है। नेक्स्ट यूटी है उसका नाम है लक्षद्वीप, यहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेटर उनका नाम है दिनेश्वर शर्मा। नेक्स्ट जो यूटी है उसका नाम है पौंडीचेरी, यहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम है किरण बेदी और यहाँ का सीएम का नाम है भी नारायण स्वामी। नेक्स्ट यूटी है लद्दाख, यहाँ का जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर उनका नाम है राधा कृष्ण माथुर, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे एडवोकेट जनरल। एडवोकेट जनरल जो है हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं स्टेट का। एडवोकेट जनरल को अपॉइंट कौन करते हैं? गवर्नर करते हैं। असम का एडवोकेट जनरल का नाम क्या है? रमेश बोरपात्रा गोहाई, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे लेजिस्लेचर के बारे में। लेजिस्लेचर का दो पार्ट होता है, लेजिस्लेटिव असेंबली होता है और लेजिस्लेटिव काउंसिल होता है, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली को विधानसभा भी कहा जाता है और लेजिस्लेटिव काउंसिल को विधान परिषद भी कहा जाता है। आप लोकसभा और राज्यसभा से कंपेयर कर सकते हैं। लेजिस्लेटिव असेंबली जो है टेम्प्रेरी हाउस होता है, इसका टर्म फिक्स नहीं होता है, लगभग फाइव ईयर्स तक होता है, लेकिन ऐसा नहीं है जब तक मेजोरिटी रहेगा तब तक ही रहेगा। इसमें मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज ट्वेंटी फाइव ईयर चाहिए। और वहीं पे जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है ये जो है एक परमानेंट हाउस है, इसका जो है टर्म फिक्स होता है, छः साल तक होता है, ठीक है। और इसका मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज आपको चाहिए थर्टी ईयर्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डायरेक्ट इलेक्शन होता है, कहाँ पे? लेजिस्लेटिव असेंबली में, और लेजिस्लेटिव काउंसिल में इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग स्टेट लेजिस्लेचर का डिवीजन देख लेते हैं। तो इंडिया में टोटल स्टेट कितना है? ट्वेंटी एट है, और यूटीज कितना है? एट है। ट्वेंटी एट स्टेट में से बाईस स्टेट के पास क्या है? यूनिकैमरल है, यानी यहाँ पे सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली का सीट है और बाकी छः स्टेट के पास क्या है? बाई कैमरल है। बाई कैमरल मतलब जहाँ पे लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल दोनों का सीट हो, ठीक है। इसका नाम याद रखना है, जो छः स्टेट के पास दोनों है उसका नाम है कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, यूपी और बिहार। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग यूटीज का डिवीजन देख लेते हैं। तो टोटल यूटी कितना है इंडिया में? एट है। इसमें से तीन यूटी के पास क्या है? लेजिस्लेटिव असेंबली का सीट है, उसका नाम याद रखना है दिल्ली, पौंडीचेरी और जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। और बाकी जो बच गया पाँच, उसके पास कोई चीज़ नहीं है, यानी कोई असेंबली का सीट नहीं है। उसका नाम भी याद रखना है, उसका नाम है Andaman and Nicobar island, Chandigarh, Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, Ladakh और लक्षद्वीप, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे हाईकोर्ट के बारे में। तो इंडिया में टोटल हाईकोर्ट कितना है? ट्वेंटी फाइव है। लास्ट हाईकोर्ट कहाँ पे बना था? अमरावती, आंध्र प्रदेश में। सबसे पहला हाईकोर्ट का नाम क्या है? कलकत्ता हाईकोर्ट। हाईकोर्ट का जज का अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट करते हैं। लेकिन ओथ कौन दिलाते हैं? गवर्नर दिलाते हैं। हाईकोर्ट का जज का रिटायरमेंट का एज कितना है? सिक्सटी टू ईयर्स है, ठीक है। उसका नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, हाईकोर्ट का जज का सैलरी कहाँ से आता है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से आता है। लेकिन पेंशन कहाँ से आता है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आता है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में बाकी जो टॉपिक बचा हुआ है उसको डिस्कस करेंगे। तो तो आइए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं Indian PolityComplete का। और आज का वीडियो में हम लोग डिस्कस करते हैं सबसे पहले पंचायत के बारे में। पंचायत का कॉन्सेप्ट जो है संविधान में, जब संविधान लिख के कंप्लीट किया गया था उस समय नहीं था, इसको बाद में ऐड किया गया था। सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट नाइनटीन हंड्रेड नाइन्टी थ्री में इसको ऐड किया गया था, ठीक है। पंचायत क्या है? एक लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बॉडी है। पंचायत जो है आपको संविधान में यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल नंबर 243 से लेकर 243 ओ में मिलेगा और पार्ट नंबर नाइन में दिया हुआ है। इंडिया का पंचायत जो है थ्री टायर सिस्टम में चलता है।
इसका ये जो है पंचायत सिस्टम किसका रिकमेंडेशन से आया था? बलवंत राय मेहता कमेटी का रिकमेंडेशन था, ठीक है। सबसे पहला स्टेट जो पंचायत सिस्टम को लागू किया था उसका नाम है राजस्थान। राजस्थान का नागौर डिस्ट्रिक्ट में लागू हुआ था। कब लागू हुआ था? दो अक्टूबर, दो अक्टूबर 1959 ईयर में लागू हुआ था, ठीक है। इसका टेन्योर कितना होता है, यानी कितना साल के बाद इलेक्शन होता है? फाइव इयर्स के बाद होता है। इसका मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज कितना चाहिए? ट्वेंटी वन ईयर्स चाहिए। इसमें जो है थर्टी थ्री परसेंट सीट जो है रिजर्व होता है वुमेन के लिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपको ध्यान रखना है, असम में पंचायत सिस्टम कब लागू हुआ था? 1994 ईयर में लागू हुआ था, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थ्री टायर सिस्टम लागू हुआ था असम में। उसके बाद थ्री टायर सिस्टम में उसका नाम याद रखना है क्या क्या है। तो सबसे पहले है ग्राम सभा या फिर ग्राम पंचायत या फिर विलेज पंचायत, ठीक है। तो फर्स्ट टायर हो। इसके बाद नेक्स्ट लेवल का नाम है जनपद पंचायत या फिर पंचायत समिति या फिर ब्लॉक लेवल, और लास्ट जो लेवल है उसका नाम है जिला पंचायत या फिर डिस्ट्रिक्ट पंचायत, ठीक है। इंडिया में सभी स्टेट में पंचायती सिस्टम है, लेकिन दो तीन स्टेट में नहीं है, उसका नाम याद रखना है। उसका नाम क्या है? नागालैंड, मेघालय और मिजोरम। यहाँ पे क्या है? पंचायत सिस्टम नहीं है, ठीक है। तो ये था पंचायती सिस्टम के बारे में। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे म्यूनसिपलिटी के बारे में। ये भी जब संविधान लागू हुआ था उस समय नहीं था, इसको ऐड किया गया था सेवेंटी फोर अमेंडमेंट 1993 ईयर में। ये जो है पार्ट नंबर नाइन ए में है। ये भी एक urban local self government body है। इसका जो आर्टिकल है, आर्टिकल है टू फोर्टी थ्री पी से लेके टू फोर्टी थ्री जेड जी, ठीक है, तो याद रखना है। इसका भी थ्री डिवीजन है। सबसे पहला नाम है नगर पंचायत, सबसे पहला लेवल का नाम है। इसके बाद नेक्स्ट लेवल का नाम है म्यूनसिपल काउंसिल या फिर म्यूनसिपलिटी या फिर नगर पालिका, और लास्ट जो लेवल है उसका नाम है म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन या फिर महानगर पालिका, ठीक है। सबसे पहला जो स्टेट इसको अपनाया था उसका नाम है मद्रास। कब इसको अपनाया गया था? 1968 ईयर में, ठीक है। इसका इलेक्शन जो है पाँच साल के बाद होता है, यानी इसका टर्म कितना है? फाइव ईयर्स का है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में बाकी जो टॉपिक है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। Indian PolityComplete लेक्चर को शुरू करते हैं और इस वीडियो में हम लोग जितना भी स्मॉल स्मॉल टॉपिक है उसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं फाइनेंस कमीशन। फाइनेंस कमीशन के बारे में आर्टिकल 280 में दिया है। फाइनेंस कमीशन का जो चेयरमैन है उसको अपॉइंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया करते हैं। इसका टेन्योर कितना होता है? फाइव ईयर का होता है। एट प्रेजेंट में जो फाइनेंस कमीशन है उनका, फाइनेंस कमीशन का जो चेयरमैन है उनका नाम क्या है? उनका नाम है एन के सिंह, जो कि फिफ्टीन नंबर का फाइनेंस कमीशन है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे इलेक्शन कमिश्नर के बारे में। तो इलेक्शन कमिश्नर का जो आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 324 में दिया हुआ है। इसका पार्ट है पार्ट नंबर 15। इलेक्शन कमिश्नर का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 25 जनवरी 1950 ईयर में। इलेक्शन कमिश्नर के अंदर एक होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो कि सुनील अरोड़ा हैं, और बाकी दो होते हैं इलेक्शन कमिश्नर, वो दोनों का नाम इस प्रकार है। सबसे पहला राजीव कुमार जो कि नया बने हैं, और नेक्स्ट का नाम है सुशील चंद्रा, ठीक है। म्यूनसिपलिटी का इलेक्शन और पंचायत के इलेक्शन जो है स्टेट इलेक्शन कमिश्नर कराते हैं, और बाकी जितना भी इलेक्शन है वो कौन कराते हैं? इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया, ठीक है। इसका अपॉइंटमेंट कौन कराते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कराते हैं।
उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है टेन्योर कितना होता है। इन सभी का टेन्योर होता है छः ईयर्स या फिर सिक्सटी फाइव ईयर्स, दोनों में से जो पहले होगा। सबसे पहला इलेक्शन कमिश्नर का नाम क्या है? सुकुमार सेन, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे पॉलिटिकल पार्टी के बारे में। तो पार्टी कितना प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है, सिंगल पार्टी, बाई पार्टी और मल्टी पार्टी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे नेशनल पार्टी इंडिया में कितना है। तो इंडिया में टोटल नेशनल पार्टी आठ है। उसके बाद रीजनल पार्टी कितना है? पचास है। और रजिस्टर्ड पार्टी कितना है? अठारह सौ से भी प्लस में है, यानी अठारह सौ से ज़्यादा है। आठ जो नेशनल पार्टी है उसका नाम याद रखना है। सबसे पहले कांग्रेस, बीजेपी, तो सबको पता है। उसके बाद नेक्स्ट है बीएसपी, उसके बाद एनसीपी, उसके बाद टीएमसी, उसके बाद सीपीआई, उसके बाद सीपीआईएम और लास्ट जो पार्टी बना था उसका आपको नाम याद रखना है, उसका नाम है एनपीपी। इसका फुल फॉर्म भी नाम याद रखना है आपको। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National people's party. ये जो है पार्टी, इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? सेवन जून 2019 में फॉर्मेशन हुआ था। ये कहाँ का पार्टी है? ये नॉर्थ ईस्ट का पार्टी है। नॉर्थ ईस्ट में कहाँ? मेघालय का पार्टी है। तो ये आपको याद रखना है, नॉर्थ ईस्ट का सबसे पहला पार्टी है। तो ये आपको पॉइंट बहुत ही अच्छी तरह से ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे ऑफिशियल लैंग्वेज। ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में पार्ट नंबर 17 में दिया है। इसका आर्टिकल है 343। ये जो है एट शेड्यूल में आपको देखने के लिए मिलेगा ऑफिशियल लैंग्वेज के बारे में। इंडिया में टोटल शेड्यूल लैंग्वेज कितना है? बाईस है, ठीक है। उसके बाद लास्ट जो लैंग्वेज ऐड हुआ था 92 अमेंडमेंट करके 2003 में इसको ऐड किया गया था। चार लैंग्वेज ऐड किया गया था, उसका नाम भी याद रखना है। बोडो ऐड किया गया था, डोगरी किया गया था, मैथिली किया गया था और संथाली किया गया था, ठीक है। इसका नेक्स्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे नीति आयोग के बारे में। तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म याद रखना है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National institution for transforming India, ठीक है। इससे पहले नीति आयोग से पहले क्या हुआ करता था? प्लानिंग कमीशन हुआ करता था, देख सकते हैं यहाँ पे। तो आपको याद रखना है नीति आयोग का फॉर्मेशन कब हुआ था? एक जनवरी 2015 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली में है, ठीक है। उसका नेक्स्ट आपको याद रखना है इसका चेयरपर्सन कौन है? नरेंद्र मोदी हैं। इसका वाइस चेयरपर्सन का नाम क्या है? राजीव कुमार हैं। इसका सीईओ का नाम क्या है? अमिताभ कांत। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नीति आयोग से भी क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे सोर्सेस ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कौन सा चीज़ कहाँ से लिया गया है आपको पता होगा। इंडिया में जितना भी चीज़ है वो कहीं ना कहीं से बोरो किया गया है। तो ये आइए वन बाय वन देखते हैं। तो सबसे पहले यूके यानी ब्रिटेन से क्या क्या लिया गया था, तो इंपॉर्टेंट देखेंगे हम लोग जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कैबिनेट सिस्टम जो है यूके से लिया गया था। उसके बाद पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट यहीं से लिया गया था। बाई कैमरल पार्लियामेंट यहीं से लिया गया था। केक का जो ऑफिस है यहीं से लिया गया था, यहीं से मतलब यूके से। और सिंगल सिटीजनशिप जो है कॉन्सेप्ट ये भी यहीं से लिया गया था, ठीक है। उसके बाद यूएसए से क्या क्या लिया गया था? इंडिया जो है रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसका जो कॉन्सेप्ट है कहाँ से लिया गया था? यूएसए से लिया गया था। Vice president as the ex officio chairman of upper house ये भी यहीं से लिया गया था। फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट जो है यहीं से लिया गया था। सुप्रीम कोर्ट का कॉन्सेप्ट यहीं के यहीं से लिया गया था, ठीक है। Independence of judiciary and judicial review यही ये भी यहीं से लिया गया था। और प्रेम्बल का कॉन्सेप्ट भी यूएसए से ही लिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे यूएसएसआर से क्या लिया गया था। तो बहुत बार एग्जाम में पूछता है फंडामेंटल ड्यूटी का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था, तो यूएसएसआर से लिया गया था, ठीक है।
इसके बाद ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया था? कॉन्करेंट लिस्ट लिस्ट का कॉन्सेप्ट जो है ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था। Joint sitting in the preamble जो है ये भी ऑस्ट्रेलिया से लिया गया था। उसके बाद जापान से क्या लिया गया था? प्रोसीड्यूर एस्टेब्लिशमेंट बाय लॉ, ये जापान से लिया गया था। जर्मनी से क्या लिया गया था? इमरजेंसी का कॉन्सेप्ट, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट कनाडा देश से क्या लिया गया था? Scheme of federation with strong centre, ये कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था? कनाडा से। उसके बाद distribution of power between centre and state जो है ये भी कॉन्सेप्ट कनाडा देश से लिया गया था। नेक्स्ट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आयरलैंड कंट्री से डीपीएसपी का कॉन्सेप्ट लिया गया था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है साउथ अफ्रीका से लिया गया था procedure for amendment of the constitution and election of member of Rajya Sabha, ये कॉन्सेप्ट भी साउथ अफ्रीका से लिया गया था, ठीक है। उसके बाद फ्रांस से क्या लिया गया था? Republic and ideals of liberty equality fraternity in the preamble, ये कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया था? फ्रांस से लिया गया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे अमेंडमेंट के बारे में। तो जो इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट हुआ है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला अमेंडमेंट हुआ था, कब हुआ था? 1951 में हुआ था। तो एग्जाम में पूछता है सबसे पहले बार अमेंडमेंट कब हुआ था। नेक्स्ट जो है 42 अमेंडमेंट आपको याद रखना है, 1976 में हुआ था। इसको कहा जाता है मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। क्यों कहा, कहा जाता है? क्योंकि इसके दौरान ही फंडामेंटल ड्यूटी का कॉन्सेप्ट ऐड किया गया था, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट याद रखना है, इस, इसके दौरान ही तीन वर्ड प्रेम्बल में ऐड किया गया था, सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी को ऐड किया गया था। नेक्स्ट आपको याद रखना है 44 अमेंडमेंट 1978, इसमें क्या हुआ था? राइट टू प्रॉपर्टी को डिलीट किया गया था। राइट टू प्रॉपर्टी अब क्या है? लीगल राइट है, ठीक है। तो हम लोग फंडामेंटल ड्यूटी और राइट इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद आपको याद रखना है 61 अमेंडमेंट 1989 में, इसमें क्या किया गया था? वोटिंग का जो एज है 21 से 18 इयर्स, 18 इयर्स किया गया था, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद 73 अमेंडमेंट 1993 में पंचायती राज का कॉन्सेप्ट ऐड किया गया था। 74 में क्या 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 किया गया था? म्यूनसिपैलिटी का जो कॉन्सेप्ट है इसको ऐड किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट जो है 86 अमेंडमेंट 2002 में, यानी 86 अमेंडमेंट 2002 में क्या किया गया था? फंडामेंटल ड्यूटी में एक और ऐड किया गया था राइट टू एजुकेशन को, ठीक है, जो कि आर्टिकल नंबर 21 में आता है, 21 ए में आता है। उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है 101 अमेंडमेंट जो कि 2017 में हुआ था, इसमें जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था। उसके बाद नेक्स्ट आपको याद रखना है 103 अमेंडमेंट 2019 में, इसमें 10% ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए ऐड किया गया था। तो ये सब इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद रखना है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा और आज से Indian PolityComplete का लेक्चर कंप्लीट हो गया। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कोई और टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.